असलाव अलेकुम दोस्तों, उमीद करता हूँ, आप सभी लोग खेरियत से होंगे, आज आज है मैं सौधी अरब की कुछ जरूरी खबरे लेके, इसमें खबरे रहेंगी, सौधी अरब एक स्पेशल कैटिकरी का वीजा दे रहा है, तीम महिने का वीजा, उसके रिकामा इंफ आज से रिलेटेड भी खबरे हैं, तो इस वीडियो को आप लोग आखीर तक देखेंगा, आप लोग पूरा अपडेट, पूरा नूज जो है समझ मैंगा, तो चलिए वीडियो को सुरुआत करने से पहले, आप लोगों से गुजार इसकरता हूँ, अगर आप लोग मेरे च आप लोग को मालूम है, तो आखरी जो डेट है, तो आखरी जो देट है पहले पहले जो पहले जो पेमेंट बाकी है, जो डिव है इस साल हज करने के लिए उसको भर दें, नहीं तो गैंसल हो जाएगा, फिर इस साल जो हज नहीं कर पाएंगे. दोस्तों एक अगला जो अपडेट शेयर करना चाहूंगा वो जौजात के ट्विटर हेंडल पे एक घरे लूर करने हाउस ड्राइबर ने कोस्चन किया था कि मेरा जो है मैं हाउस ड्राइबर मेरी फैमली भी यहां पे है और हमें एकामा रिनुवल करना है तो क्या मैं यह एक प्राइबर मुल्की लोग हैं जो साओधी अरब में अगर वो लोग कमर्सियल में है तो कमर्सियल में यह ऑफ्शन रहता है तीन-ती मेने का इकामा रिनुवल करने के लिए अगर आप लोग किसी भी कफिल के पास हैं घरे लूर करें और आप अपनी फैमिली को बुलाये हु कोई भी ऐसा प्रावधान नहीं है कि घरेली वर्कर जो है तीन महीने के लिए अपना इकामा रिनुवल कर सकते हैं यह जो है केवल कमर्सियल वर्कर के लिए तो यहाँ पर और जोगों के मन में रहता भी है चलिए सबसे पहले दिखते हैं सवाल क्या फिर इसके बारे में ड जौजात के ट्विटर आठाउन के इसमें कहा गया है कि हम अपने देश चुट्टी पे वापीस आये थे और इमेरजनसी में चुट्टी बढ़ाना था था हम ने कफिल से बात कि हमारा चुट्टी बढ़ा देजिए वह रेडी भी होगे हम आपका चुट्टी बढ़ा दें अब ये भाई साब ने जवाब दिया है कि कोई भी आदम अगर चुट्टी पे जाता है और जाने के बाद से वह वापीस नहीं आता है तो जितने दिन की चुट्टी एक्सपायर होने के बाद अगर वह वापीस नहीं आया चुट्टी बढ़ाने का तो है लेकिन कफिल ने अगर नहीं बढ़ाया, आप नहीं आपाएं, अगर कफिल ने हीकामाई चैंसल कर दिया, तो आप कफिल का कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप ने उलंगन किया है किका है, आप क्छुटी के नियम का उलंगन किया है, तो आपके ऊपर तीन साल की पाबंद ही लगए, उन्होंने कामा केंजल करते हैं अब आप साओधी अरब नहीं जा सकते हैं और साओधी अरब नहीं जा सकते हैं मतलब किसी भी वीजा पे नहीं जा सकते हैं तो जो लोग भी सोचते हैं कि हम अब जो है उम्रा वीजा पे चले जाएंगे या फैमिली वीजीट वीजा पे चले कोई प्राउधान अब नहीं है 2020 से सारे रूल चेंज हो चुके हैं कुरुज वल यमद में जो लोग भी आते हैं तीन साल की पाबंदी जिनके उपर आयद होती है वो लोग साओधी अरब किसी भी विजा पे नहीं जा पाते हैं यह एक पॉइंट हो गया यह क्लियर हो गया जि कि वो लोग तंक होते हैं धियां दे रएंगे दा इनक्सेल साथ दियी काम कईके वाइन 要गा हो चुटी काम करा तो अब लेकिन आपके साथ दोगा हुय लेकिन आपका ही घृआन रखे कि कोई भी लोग कुए भी लोग चुटी पर जाएं तो अगर चफिल अच्छा है पढ़ा रहा है तो आप लोग चुट्टी एक्सपायर होने से पहले साओधियरब जरूर पहुंच जा है एक अगला नियोज आप लोग से शेयर करना चाहूंगा कापी इंट्रेस्टिंग नियोज आप लोग को मालू में कि इंडिया में लोग कही तरह की वीसी वाला होता है क वाली गेम खेलते हैं पैसे कट्टा करके एक साथ और कुछ करकर लोगों तुम लो तुम लो तुम लो ऐसा करके किसी एक आदमी के नाम से पट्टा निकाल के दे दिया जाता है उस तरह का कुछ सीन करते हुए साओधियरब में एक आदमी को पकड़ा गया है और उसको 30,000 यह लोग यह जो चीज होता है वो इसमें बताया गया है कि यह लोग फिनांसियल कंपनी ठाइप का मतलब कुछ चला रहे थे और उसमें इनका कंपनी भी कुछ भी रजिस्टर नहीं था मुह से बोलके बाते करके आई साइसा होता है करके कर रहे तो समझ में बात यही आती ह कि कमेटी टाइप आप कुछ खेल रहोंगे भाई साब लोग और इसमें किसी से कोई प्रॉब्लम होई होगी और किसी ने कंप्लेंड कर दिया होगा तो यह लीगल चीज है आप भले ही आप लोग खेलते हैं आप सी सहमती से यार दोस फैमली वाले वहां पे जो रहते हैं व करें होने वाला है जम्य राट के दिन तो जम्य राट के दिन जो है आप लोग चांद देखने का एतमाम करें चांद देखने की कोशिस करें और चांद जो आगा जो हो दिए महीने का विजा होगा तो गैर मुलकी. उस भूल आए ल robić, इस विजा पर तीन महीने का विजा मलेगाRR तो तीन महीन और आप आपका विजा बढ़ा सकत favori काव uda शुख दूपन को आप लोग ने नाम सूनेंगे उसी तरह को इसको आसान कर दिया ज़रूरत नहीं कोई ज़्यादा पेपर वर्क करने की ज़रूरत नहीं आपके कमपनी में कॉंट्रेक्ट हैं आप कीवा से कॉंट्रेक्ट करेंगे वह यह हमको इतने बंदे चाहिए उतने वह बंदे मतलब वीजा ग्रांड कर देंगी वह और वीजा उसका वाकाला आएगा ओफिस वाले फिर बंदे आपसे कमपनी बोलेगी वह कमपनी में बंदे जाएंगे काम करेंगे तीन महीने का विजा रहेगा शौर्ट टर्म वर्क परमिट बोलते हैं जिसको फिर वह तीन महीना वहां पे एक्स्टेंड भी हो सकता है यह नए किसम का विजा जब साओधी अ बंद होगा 20 तारीक सो फिर जाके 27 चार को जो है यानि अगले थरस्टे को खुलेगा तो समझे उसमें भी कोई कुछ काम नहीं हो पाएगा तो जिन लोगों ने विजा के लिए प्रोसेस किया है थरस्टे का जिनका सब्मिशन रहेगा वो तो हो जाएगा फिर उसके बाद बाले हफते में बात जाने वाली है मोटा मोटी मान लिजिए कि दस दिन के लिए बंद रहेगा दस दिन तक विजा और नहीं लगने वाले हैं दोस्तों एक काफी इंपोर्टन अपडेट आई है कोईस से लेखे जैसे साओधी में साओधीजेशन हो रहा है वैसे कोईट में काम करते हैं अब उन लोगों के उपर जो अनकी नौखरी के उपर जो करणें ने तलवार लटका दी हैं उनकी नौखरी कभी भी जा सकती है और लगभग 10 घशार लोगों की शटरी होगी उनका Iqcama कैंसल होगा उनका Residence Permit कैंसल होगा और वो लोग जो है अपने देस वाफ तो वीडियो को दोस्तों में शेर कीजिए साथी अरब और गर्फ कंट्रीज के रिलेटेड अपडेट जो है गैर मुल्कियों के रिलेटिंग जो रहता है वह मैं अपने इस चैनल पर लेके आता रहता हूं तो उमीद है कि आप लोग मुझे सपोर्ट करेंगे चैनल को सब्सक